हम जब भी कोई स्नैक्स एंजॉय करते हैं तो हम चाहते हैं कि उसके साथ कुछ अच्छा सा डिप हो साथ में, ताकि स्नैक्स का पूरा आनंद लिया जा सके। आज ऐसे ही एक डिप की रेसिपी आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। आप इसे मील के साथ भी एंजॉय कर सकते हो और स्नैक्स के साथ भी। गर्मियों में बहुत अच्छा लगता है।
नमस्कार, मैं Archana Sinha और स्वागत करती हूँ आपका किचन में। तो बनाना शुरू करें।
सबसे पहले हम एक बाउल ले लेंगे और इसमें अब हम डालेंगे दो tablespoon Curd. जी हाँ, इसे हमने फेंट लिया है अच्छी तरह से। इसका टेक्सचर एकदम स्मूथ हो जाना चाहिए। ताज़ी दही का ही इस्तेमाल कीजिएगा, इसमें पानी मत डालिएगा। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा अनार का दाना। आप सबसे गुजारिश है दोस्तों कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। यहाँ मैं दो tablespoon अनारदाना डाल रही हूँ और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़े से पुदीने के पत्ते। गर्मियों में ये वाला डिप ना दोस्तों बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में, तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। इसमें हम ऐड करेंगे दो pinch नमक। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे एक pinch काला नमक और इसके बाद हम इसमें डालेंगे भुने जीरे का पाउडर, वो भी ज़्यादा नहीं, बस एक से दो pinch काफ़ी होगा। और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे दो pinch डाल रही हूँ। और अब इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। अब इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लीजिए हमारा लाजवाब स्वादिष्ट टेस्टी डिप बन करके तैयार हो गया है। इसे हम अनारदाना रायता भी कह सकते हैं। इसे थोड़े से ऊपर से अनारदाना और पुदीने के पत्ते से सजा लीजिए। मील के साथ एंजॉय कीजिए या स्नैक्स के साथ, सबके साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।